हेलो एवरीवन वेलकम बेक तो माई चैनल आज हम बनाने जा रहे हैं थ्री लेयर डिजाइनर स्कट जो कि आज कर काफे ट्रंड में है वीडियो शुरू होने से पहरे अगर आपने भी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर ले और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले तो चलो शुरू करते हैं इसके लिए मैंने तीन मीटर फैबरिक को एक बार हाफ में फोल्ड करकर ट्रेंगल शेप में बिच्खा लिया है इस कॉर्णर से हम अपनी कमर का चौता है से लेंगे यहां पर मेरी कमर साइज जो इसलिए हम नौ इंच पर माक करेंगे जो कि उपर के पाइंट से एकुल साइज परोगा इस माक से आब हम अपने स्कूर्ट की लेंद माक करेंगे अब हम उपर के पाइंट से इस माक तक सेम तरीके से माक कर लेंगे और इने मिलाकर कट कर लेंगे सेम तरीके से अब हम सेकंड लियर की कटिंग कर लेंगे इसकी लेंद हम फस्ट लेट से आदी रखेंगे उपर से बारा इच पर बाग करके इसे सेम तरीके से शेप देकर कट कर लेंगे कट करने के बाद इसकी शेप कुछ इस तरह से दिखेगी सेम तरीके से अब हम थर्ड लेयर की कटिंग कर लेंगे जिसका साइज हम सेकेंड लेयर से आधा रखेंगे नीचे की तरफ से फिनीशिंग करकर इन दोनों फैबरिक को हम आपस में कमर से जोड लेंगे यहां मैंने फर्स्ट और सेकेंड लेयर को नीचे से पनीशिंग करकर कमर से जोड लिया है अब हम थर्ड लेयर को भी इसी तरह से जोड लेंगे साथ ही इसमें हम बैल्ट भी जोड लेंगे जिसके लिए हम अपनी कमर साइज से एक इंच लंबी और पाच इंच जोड़ी पट्टी कातेंगे अब हम बैल्ट को स्कर्ड पर इस तरीके से सिल लेंगे यहां हमने तीनों लेरों को जोड़कर बैल्ट को स्कर्ड पर सिल लिया है साथ ही मैंने इसमें कैन कैन भी अटेच की है अब मेरी स्कर्ड बनकर बिल्कुल तयार है अगर आपने से कोई भी इसे बाई करना चाहता है तो इस स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर इसके स्क्रीन चॉट के साथ मुझे वर्ट्स अप करे इसका प्राइज है 249 अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू फॉर वचिंग गाईज बाबाई